Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और अगर नहीं हो तो हो जाइए। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जो वुयोंग है वो बाय बोल करके चला जाता है। चैंग के फेस पे एक प्यारी सी स्माइल थी, पर जैसे ही वुयोंग चला जाता है पता नहीं क्यों चैंग को डर लगने लगता है किसी चीज़ का। ऐसे लगता है जैसे कि कुछ बुरा होने वाला है। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगता है। वो जल्दी से रूम में जाता है और विंग और वुयोंग की लोकेशन चेक करने लगता है। वो देखता है कि अभी वो घर के पास में ही है। अब विंग और वुयोंग को दिखाया जाता है जो कि घर से बाहर निकले थे अभी अभी, और जैसे ही वो घर से बाहर निकलते हैं तो उन्हें जो है अपने घर के साइड में दो गाड़ियाँ दिखाई देती हैं जो कि ब्लैक कलर की थी। अब दोनों देख तो लेते हैं उस गाड़ी को, पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। अब वो दोनों जो है जा करके अपनी गाड़ी में बैठ जाते हैं और ड्राइवर को जो है चलने के लिए बोलते हैं। अब जो है वो दो गाड़ियाँ थी, वो विंग की गाड़ी का पीछा कर रही थी, पर इस बात पे विंग और वुयोंग ज़्यादा ध्यान नहीं देते। अब विंग और वुयोंग जो है जाते हैं एक शॉप पे और ख़रीद लेते हैं ढेर सारे स्नैक्स और कोल्ड ड्रिंक वगैरह, और जा कर के गाड़ी में बैठ जाते हैं। पर जो वो ड्राइवर था वो विंग और वुयोंग को कहीं और ही छोड़ देता है। जैसे ही विंग बोलता है कि हम कहाँ हैं, हम घर पे क्यों नहीं हैं, तो वो ड्राइवर जैसे ही अपना फेस दिखाता है तो वो तो कोई और था। अब विंग और वुयोंग डर जाते हैं। अब कुछ गुंडे आते हैं और उस गाड़ी के इर्द गिर्द आकर के खड़े हो जाते हैं। विंग और वुयोंग और ज़्यादा डर जाते हैं। वो उस ड्राइवर को बोलते हैं प्लीज़ हमें बचाओ, प्लीज़ इस गाड़ी को भगाओ यहाँ से, प्लीज़ चलाओ गाड़ी को। वो ड्राइवर जो कि हंसते हंसते गाड़ी से उतर जाता है। विंग और वुयोंग बहुत ज़्यादा डर गए थे, उनके पसीने छूट रहे थे। वो गुंडे जो हैं विंग और वुयोंग को बाहर निकालते हैं। वहाँ पर इतने सारे गुंडे थे कि विंग और वुयोंग चाह कर भी बच नहीं सकते थे, वहाँ से भाग नहीं सकते थे। वो दोनों रो रहे थे और बोल रहे थे कि प्लीज़ हमें छोड़ दो, हमने क्या किया है, हमें बताओ तो सही, आप लोग कौन हो, हमें क्यों पकड़ा है। वैसे बोले जा रहे थे और बोल रहे थे कि प्लीज़ हमें छोड़ दो। वो गुंडे कुछ नहीं बोल रहे थे। थोड़ी देर बाद वो गुंडे जो हैं उन दोनों को मार करके बेहोश कर देते हैं। अब शाम का सीन दिखाया जाता है। वो दोनों जो हैं विंग और वुयोंग बंधे हुए हैं और उनके सामने जो है लिंगजाओ खड़ी हुई है। दूसरी तरफ जियांग चैंग, उसे बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई थी क्योंकि शाम हो गई थी और विंग और वुयोंग अभी तक नहीं लौटे थे। उन दोनों ने बोला था कि ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, फिर भी घर से 50 किलोमीटर दूर वो क्या करने के लिए गए हुए हैं, ज़रूर कुछ गड़बड़ है। चैंग डर जाता है और चैंग जो है अपने डैड को सब कुछ बता देता है फ़ोन करके। जैसे उसके डैड ये सब कुछ सुनते हैं तो उसके डैड भी डर जाते हैं और वो आ जाते हैं चिरैन को लेकर के। अब सब घर आ गए थे, सब डरे हुए थे विंग और वुयोंग को लेकर। चैंग अपने डैड को और अंकल चिरैन को दिखाता है विंग और वुयोंग की लोकेशन कहाँ की है। उनके फ़ोन जो है वो गाड़ी में ही पड़े हुए थे और गुंडों ने इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया था।
चिडैन और फेंगमियान जो है डिसाइड करते हैं वहाँ जाने का और वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। पचास किलोमीटर दूर जाना है, इतने में कहीं कुछ गलत ना हो जाए, वो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। पूरी फैमिली जाने का डिसाइड करती है, पर फेंगमियान मना कर देता है कि नहीं, वहाँ ख़तरा हो सकता है। और दूसरी तरफ विंग और वुयोंग, उन्हें होश आया था। उनके सामने जो है लिंगजाओ खड़ी हुई थी और लिंगजाओ जो है उन्हें हाय हेलो करती है, उनसे पूछती है कि तुम दोनों कैसे हो। विंग और वुयोंग को पता चल गया था कि ये सब कुछ किया था लिंगजाओ का है। वो दोनों जो है बहुत ज़्यादा डर गए थे। उन दोनों को एक दूसरे से बहुत दूर बांधा गया था, जिस वजह से वो दोनों आपस में बात ना कर सकें। अब लिंगजाओ जो है वो विंग के पास जाती है और उसके बहुत ज़्यादा पीटती है, उसे बहुत ज़्यादा थप्पड़ मारती है, बहुत ज़्यादा मारती है। वुयोंग ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था कि प्लीज़ मेरे भाई को कुछ मत करो, प्लीज़ उसे मत मारो। थोड़ी देर बाद जो है लिंगजाओ विंग को मारना बंद कर देती है और फिर बोलती है ठीक है वुयोंग, मैंने तुम्हारी बात मान ली। और वो फिर जा कर के वुयोंग को मारने लगती है। फिर विंग जो है चिल्लाने लगता है। अब लिंगजाओ विंग को बोलती है मैं तुम्हारी बात नहीं मानने वाली, क्योंकि मुझे तुम ज़रा से भी पसंद नहीं हो। और ऐसा बोल करके लिंगजाओ वुयोंग को मारने लगती है। वुयोंग कुछ नहीं बोल रहा था, वो सिर्फ मार खा रहा था। विंग ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था कि लिंगजाओ ऐसा मत करो, बहुत बुरा होगा, मैं बोल रहा हूँ हट जाओ, उसे छोड़ दो। पर लिंगजाओ अब रुकने वाली नहीं थी। वो अपने नाखूनों को वुयोंग की गर्दन में गड़ा देती है। वुयोंग को बहुत ज़्यादा दर्द होता है, वो बहुत ज़ोर से चिल्लाता है। लिंगजाओ जो है एक गुंडे को बोलती है कि इसके मुंह में कुछ डालो, ये बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है। वो गुंडा ऐसा ही करता है, एक रुमाल निकाल करके वुयोंग के मुंह में डाल देता है। वुयोंग बेचारा दर्द से चिल्ला रहा था, विंग भी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था कि प्लीज़ उसे कुछ मत करो। अब लिंगजियाओ जो है विंग के पास जाती है और उसे बहुत ज़्यादा मारती है और विंग जो है वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था और लिंगजियाओ जो है अब विंग के बाल पकड़कर खींचने लगती है और एक गुंडे को कुछ लाने का इशारा करती है। थोड़ी देर में गुंडा गर्म पानी लेकर आता है। अब जो लिंगजियाओ है वो विंग को बोलती है तुम्हें बहुत शौक़ है ना मुझे मारने का, लड़ाई करने का, है ना, तुम्हें बहुत शौक़ चढ़ा हुआ है, आज तुम्हारे सारे शौक़ उतारती हूँ मैं। और वो जो है विंग के सर पे गरम गरम पानी डाल देती है। वो गरम पानी जो है विंग के बालों से होकर उसके मुंह पे गिर रहा था, जिस वजह से विंग को काफ़ी ज़्यादा जलन हो रही थी। विंग जो है ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था दर्द के मारे। वो यंग बेचारा रोने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि उसके मुंह में जो है रुमाल ठूसा हुआ था। अब जो वो योंग है वो भी बहुत ज़ोर ज़ोर से जो है रोने लगता है। अब थोड़ी देर बाद जो है हमारी लिंग जाओ उसके पास भी चली जाती है, वो योंग के पास भी, और गुंडे की तरफ जो है अपने हाथ को बढ़ाती है। गुंडा जो है उसके हाथ में एक चाबुक रख देता है। उस चाबुक में जो है नुकीली कील लगी हुई थी। अब जो लिंगजियाओ है वो उस चाबुक को ले लेती है और एक अजीब तरह की स्माइल करती है।
और उस चाबुक से जो है हमारे वुयोंग पे वार करना शुरू कर देती है। वो उसे बहुत ज़ोर ज़ोर से मारती है। वुयोंग बेचारा चिल्ला रहा था ज़ोर ज़ोर से, वो बहुत रो रहा था, उसकी आंखें पूरी लाल हो गई थी, उसका पूरा शरीर जो है पसीने में गीला हो गया था। विंग भी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था कि ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, पर लिंगजियाओ को ज़रा सा भी तरस नहीं आ रहा था। वो बहुत बुरी तरह से वुयोंग को मारे जा रही थी। अब थोड़ी देर बाद वहाँ पर वेंचाओ और वेंजुलियो भी आते हैं। लिंगजियाओ डर जाती है वेंचाओ को देखकर, क्योंकि उसे याद है कि वेंचाओ ने क्या कहा था कि विंग को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अब लिंगजियाओ डर गई थी। वेंचाओ जैसे ही आता है वो देखता है दो इंसानों को बंधा हुआ। अब जो वेंजुलियो है वो बोलता है अच्छा लिंगजियाओ तो ये दोनों वो हैं जिनसे तुम बदला लेना चाहती थी। अब लिंगजियाओ जो है डरते डरते हाँ बोलती है। वेंचाओ बोलता है अच्छा तो इसमें विंग भी शामिल था। अब अब लिंगजियाओ जो है हाँ में अपनी गर्दन को हिलाने लगती है। अब जो वेंचाओ है वो विंग के पास चला जाता है और उसे खोलने लगता है और उसे पूछता है विंग तुम ठीक हो ना, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? विंग जो कि रोए जा रहा था, कुछ नहीं बोल रहा था, वो बोल रहा था प्लीज़ मेरे भाई को बचा लो, प्लीज़ उसे कुछ मत करना, प्लीज़ उसे बचा लो, उसे कुछ मत करो प्लीज़। विंग ज़ोर ज़ोर से चिल्ला कर यही बातें बोले जा रहा था और ये सब बातें सुन करके जो है लिंगजियाओ को गुस्सा भी आ रहा था और मज़ा भी। अब वो विंग के पास जाती है और उसके पैरों पे ज़ोर से चाबुक मारती है और उसके मुंह को पकड़ती है और उसे बोलती है मुंह बंद रखो अपना, नहीं तो तुम्हें मार डालूंगी। अब ये सब देख करके वेंचाओ को गुस्सा आ जाता है और वो अपनी गन निकाल करके लिंगजियाओ की तरफ पॉइंट कर देता है। लिंगजियाओ डर जाती है। अब वहाँ पर वेंजुलियो भी था, वो भी अपनी गन निकालता है और वेंचाओ की तरफ पॉइंट कर देता है और बोलता है कि अपनी गन नीचे करो। और वेंजुलियो को ऐसा करता देख करके जो लिंगजियाओ है वो राहत की सांस लेती है कि हाँ उसे है कोई बचाने वाला, नहीं तो वेंचाओ उसे मार ही डालेगा। और फिर से जो है लिंगजियाओ जा करके वो योंग को मारना स्टार्ट कर देती है उसी चाबुक से। उस चाबुक में जो है कील लगी हुई थी और वुयोंग की बॉडी से जगह जगह से खून निकल रहा था, उसे बहुत दर्द हो रहा था, वो चिल्ला रहा था, गिड़गिड़ा रहा था। विंग चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा था कि प्लीज़ उसे छोड़ दो, उसे कुछ मत करो, प्लीज़ उसे छोड़ दो। और जो लिंगजाओ है उसे ये सब कुछ सुनकर मज़ा आ रहा था और वो और ज़्यादा जो है वुयोंग को मार रही थी। अब ऐसा होते होते जो है वेंचाओ उसे और ज़्यादा गुस्सा आने लगता है, उसे विंग रोते हुए बर्दाश्त नहीं होता और वो लिंगजाओ को बोलता है लिंगजाओ अगर तुमने अभी वुयोंग को मारना बंद नहीं किया तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। लिंगजाओ फिर से डर जाती है और वो रुक जाती है। अब फिर से जो वेंजुलियो है वो अपने भाई वेंचाओ की तरफ जो है गन पॉइंट करता है और फिर बोलता है क्या बोला तुमने, क्या तुम इसे भी मार डालोगे जैसे तुमने मोम को मारा था। अब वेंचाओ जो है चुप हो जाता है। अब वेंचाओ अपनी जेब में हाथ डालता है और एक रुमाल निकालता है और धीरे धीरे वेंजुलियो की तरफ बढ़ने लगता है और फिर बोलता है ठीक है मैं कुछ नहीं कर रहा, पर पर मैं इन दोनों को ऐसे मरते हुए पिटते हुए नहीं देख सकता, मैं नहीं देख सकता इनको ऐसे पिटते हुए, मैं जा रहा हूँ। और ऐसे बोल करके वेंचाओ जो है जाने लगता है। सबको लगता है वेंचाओ चला गया। थोड़ी देर बाद आ करके वेंचाओ वेंजुलियो के फेस पे वही रुमाल रख देता है और वेंजुलियो दस पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर बेहोश होकर के नीचे गिर जाता है। इस चीज़ से लिंग जाओ को बहुत बड़ा झटका लगता है और वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो बोलती है, वैन जाओ ये तुमने क्या किया? क्या क्या वेंजुलियो मर गया? ये तुमने क्या किया? क्या तुम मुझे भी मार डालोगे? तुम तुम इन दोनों अनजान लड़कों की वजह से हम, हमें मार रहे हो, तुम अपनी फैमिली को ख़त्म कर रहे हो वैन जाओ तुम पागल हो गए हो क्या? तुम देखो, तुम ये सब क्या कर रहे हो? प्लीज़ इसे अभी रोक दो। मुझे बताओ, क्या वेंजुलियो मर गया? वो वेंजुलियो के पास जाती है और उसके जो है नाक के सामने अपने हाथ को रखती है और फिर दे, देखती है कि हाँ ये सांस ले रहा है। बोलती है हाँ ये ज़िंदा है, तुम मुझे मत मारना, ठीक है, मैं इन दोनों को छोड़ दूँगी। वो ऐसा बोलती है। वो बहुत ज़्यादा डर गई थी, इतनी ज़्यादा डर गई थी ना कि उसकी आवाज़ भी कांप रही थी बोलते हुए ऐसा, और जिस हाथ में उसके चाबुक था वो हाथ भी उसके बुरी तरह से कांप रहे थे। अब वेंचाओ जो है वो बोलता है ठीक है इन दोनों को खोल दो। वो जो है लिंग जाओ उन गुंडों को इशारा करती है इन दोनों को खोलने के लिए, विंग और वयोंग को। वो गुंडे खोलने ही जाते हैं कि वेंचाओ बोलते हैं नहीं वो नहीं खोलेंगे, तुम खोलो। तो जो लिंग जाओ है वो डरते डरते बोलती है हाँ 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 मैं खोलती हूँ ना, मैं खोलती हूँ। वो जा करके पहले तो हमारे वोयोंग को खोलती है और फिर जा करके विंग को पूरा अच्छी तरह से खोल देती है। उसके सिर्फ हाथ हाथ खुले हुए थे, पैर नहीं खुले हुए थे। अब वो उसके पैर भी खोल देती है। आज वेंचाओ विंग और वोयोंग की हेल्प कर रहा है, उन्हें बचा रहा है। ये देख करके विंग को बहुत अच्छा लगता है कि हाँ कोई है आज उन्हें बचाने वाला। विंग की आंखों में आंसू थे। वो वेंचाओ को बोलते हैं थैंक यू, थैंक यू हमें बचाने के लिए। वेंचाओ विंग की तरफ बढ़ने लगता है। तभी लिंगजाओ जो है वेंजुलियो के पास जाकर के गन उठा लेती है और वेंचाओ पे पॉइंट कर देती है। वेंचाओ बोलता है लिंग जाओ ये तुम क्या कर रही हो? लिंग जाओ बोलती है मैं तो बस अपना काम ख़त्म कर रही थी, आप इन्हें बचाना चाहते हो? क्यों क्यों बचाना चाहते हो इन्हें? लिंग जाओ जो है वो सबसे दूर जाकर के खड़ी हो जाती है। वेंचाओ भी पीछे नहीं हटने वाला था। वेंचाओ भी अपनी गन को जो है लिंगजाओ की तरफ पॉइंट कर देता है। अब लिंगजाओ भी डरी हुई थी और वेंचाओ को भी डर लग रहा था। वेंचाओ को डर सिर्फ खुद का नहीं था, विंग और वोयोंग का भी था। पता नहीं क्यों वेंचाओ उन दोनों को बचाना चाहता था। लिंगजाओ बोलती है अच्छा तो तुम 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 विंग को बचाना चाहते हो, तुम विंग से प्यार करते हो है ना, तुम विंग को बचाना चाहते हो। अरे यार मैं कैसे भूल सकती हूँ, तुम्हें विंग पसंद है और तुम उसके लिए मेरी जान भी ले सकते हो, तो क्यों ना मैं विंग की ही जान ले लूँ, है ना। तो जो लिंगजाओ है वो अपनी गन को विंग की तरफ कर देती है। अब विंग डर जाता है, वेंचाओ भी डर जाता है, अब हमारा वुयोंग भी डर जाता है। लिंगजाओ बोलती है ठीक है विंग मैं तुम्हें मार डालूंगी। और जो लिंगजाओ है वो बोलती है ठीक है मरने के लिए तैयार हो तुम, और वो जो है शूट कर देती है। बीच में हमारा वुयोंग आ जाता है, उसे गोली लग जाती है और वो अपने घुटनों पर गिर जाता है। ये देख करके विंग की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है। वो ज़ोर से चिल्लाता है वुयोंग।
विंग ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है, रोने लगता है। अब वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर मच जाता है। बहुत सारे पुलिस आते हैं लिंगजाओ के पास, उसे पकड़ लेते हैं, उसके हाथ से गन ले लेते हैं। पेंचाओ के पास भी जाते हैं, उसे भी पकड़ लेते हैं। विंग अभी कुछ बोलने की हालत में नहीं था। विंग के फादर और चिरैन वहाँ आते हैं। चिरैन जैसे ही देखते हैं वुयोंग को, वुयोंग को गोली लगी हुई थी और वो कुछ बोल रहा था। विंग कुछ नहीं बोल रहा था, वो एक साइड पे खड़ा हुआ देख रहा था। विंग भी अब धीरे धीरे घुटनों पर गिर जाता है और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है, चिल्लाने लगता है वुयोंग वुयोंग करके। अब विंग धीरे धीरे घुटनों पर ही चल करके वुयोंग के पास चला जाता है। वुयोंग कुछ बोल तो रहा था पर उसके मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी। वो अपने हाथों को वुयोंग के फेस पे ले जाता है और उसे बोलता है, वुयोंग ये तुमने क्यों किया? हाँ बोलो, तुमने क्यों किया? तुम मेरे लिए अपनी जान को खतरे में कैसे डाल सकते हो? हाँ वुयोंग बोलो, बोलो ना, तुम बोल क्यों नहीं रहे हो? बोलो, मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, प्लीज़ वुयोंग बोलो ना। वुयोंग बोलता है, विंग अपना अपना ख्याल रखना। विंग बोलता है, गधे ये तुम क्या बोल रहे हो, प्लीज़ चुप हो जाओ, ऐसा मत बोलो, ठीक है? हम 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 साथ में एक दूसरे का ख्याल रखेंगे, एक दूसरे के साथ खेलेंगे, है ना, है ना? हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, हम भाई हैं ना, हम जुड़वा भाई हैं, तुम नहीं जा सकते ना मुझे छोड़कर, तुम तुम ठीक हो जाओगे वुयोंग, तुम ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकते वुयोंग प्लीज़। वुयोंग बोलता है, अरे बुद्धू किसने बोला मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा ना, हमेशा तुम्हारा ख्याल रखूँगा। विंग बोलता है, हाँ अब अपनी इसी बात पे डटे रहना, ठीक है। विंग जो है डैड को बोलता है अपने, प्लीज़ डैड जल्दी से वुयोंग को लेकर जाओ गाड़ी में। वुयोंग जो है बोलता है, विंग मेरा हाथ पकड़ लो। विंग वुयोंग का हाथ पकड़ लेता है। अब वुयोंग जो है विंग की तरफ देख करके स्माइल करता है। अब विंग के जो डैड हैं वो वुयोंग को उठा करके गाड़ी में ले जाते हैं। विंग उसने वुयोंग का हाथ पकड़ा हुआ था, वो भी विंग के साथ, सॉरी वुयोंग के साथ साथ जा रहा था। अब जैसे ही विंग और वुयोंग को गाड़ी में बिठाया जाता है, दोनों गाड़ी में बैठ जाते हैं। विंग ने अभी भी वुयोंग का हाथ पकड़ा हुआ था। विंग ने वुयोंग को हग कर लिया था और बोल रहा था, तुम कहीं नहीं जा रहे ना, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा रहे। वुयोंग बोल रहा था, नहीं मैं कहीं नहीं जा रहा। अब आधे घंटे बाद जो है गाड़ी एक हॉस्पिटल के सामने रुक जाती है। वुयोंग को गाड़ी से बाहर निकाला जाता है, एक स्ट्रेचर पे जो है लिटाया जाता है। वुयोंग जो है विंग का हाथ ज़ोर से कस के पकड़ लेता है। विंग बोलता है, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा रहे ना वुयोंग? वुयोंग बोलता है, विंग कभी भी ये मत समझना कि मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए अपनी जान दी है, ठीक है? मैं मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाऊंगा, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। विंग तुम सुन रहे हो ना? विंग बोलता है, प्लीज़ ऐसा मत बोलो, ठीक है? मैं कुछ नहीं सुन रहा, मैं बहरा हो गया हूँ, मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, चुप करो तुम, ये ये सब बुरी बुरी बातें मत करो मेरे सामने। वुयोंग बोलता है, विंग प्लीज़ मुझसे बातें करो ना। विंग बोलता है, प्लीज़ वुयोंग चुप हो जाओ ना, तुम चुप हो जाओ, तुम्हारा खून बह रहा है देखो। वुयोंग बोलता है, विंग मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, आज के बाद हम कभी लड़ाई नहीं करेंगे ना। विंग बोलता है, हाँ हम कभी लड़ाई नहीं करेंगे, अब चुप हो जाओ। वुयोंग बोलता है, विंग I love you ना।
विंग बोलता है हाँ I love you too वुयोंग, अब चुप करो प्लीज़, चुप हो जाओ, तुम्हारा खून बह रहा है, तुम्हें दर्द हो रहा होगा। अब वुयोंग बोलता है विंग अपना ख्याल रखना, हमेशा खुश रहना, ठीक है। विंग बोलता है हाँ मैं खुश रहूँगा। वुयोंग बोलता है एक अच्छे से अल्फ़ा को ढूंढ कर शादी करना जो तुमसे मुझसे भी ज़्यादा प्यार करे। विंग बोलता है तुमसे ज़्यादा प्यार मुझसे कौन कर सकता है वुयोंग। वुयोंग बोलता है कर सकता है ना। वो अपने हाथ को विंग के बालों में लेके जाता है और फिर जो है बोलता है तुम बहुत खूबसूरत हो, तुमसे तुम्हारा अल्फ़ा बहुत प्यार करेगा, मुझे याद रखना, मुझे भूल मत जाना, अपना ख्याल रखना। ऐसा बोलते बोलते वुयोंग जो है विंग की तरफ स्माइल करता है। विंग बोलता है ओ गधे स्माइल मत कर, तू ही मेरा ख्याल रखेगा, मैं खुद का ख्याल नहीं रखूँगा, ठीक है, तुझे मेरा ख्याल रखना पड़ेगा, मैं तुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला। पर वुयोंग अभी भी विंग की तरफ देखे जा रहा था और प्यारी सी स्माइल थी उसके फेस पे। विंग बोलता है तुझे गोली लगी हुई है और तू स्माइल कर रहा है, पागल हो गया क्या तू? वो वुयोंग को ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगता है। वुयोंग की आंखें खुली की खुली रह गई थी, वो अपनी पलकें भी नहीं झपका रहा था। ये देखकर विंग डर जाता है और वो अपने डैड को बोलता है डैड देखिए ना, डैड डैड देखिए वुयोंग को क्या हो गया, ये पलकें भी नहीं झपका रहा। उसका डैड भी वुयोंग को देखता है। पूरी की पूरी फैमिली जो है उस स्ट्रेचर के आसपास खड़ी हुई थी और वुयोंग को देख रही थी। सबको पता था कि वुयोंग अब चला गया है। सब रो रहे थे, कुछ ने अपने मुंह पे हाथ रख लिया था तो कोई अपने फेस को छुपा रहा था। सब बहुत बुरी तरह से रो रहे थे, किसी से कंट्रोल ही नहीं हो रहा था। विंग भी रोने लगता है सबको देखकर। विंग बोलते क्या सच में वुयोंग चला गया हमें छोड़कर? विंग भी ऐसे बोलते बोलते रोने लगता है बहुत बुरी तरह से। सब रो रहे थे। ओके गाइस आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना, बाय बाय।